Hello friends, I am AngelGeorge and welcome back to my YouTube channel AngelGeorge084 पे। आपने देखा होगा कि बहुत बार आपको बहुत सारे ऐसे इंसान मिलेंगे जो कहेंगे कि मैं ये करना चाहता हूँ, मैं वो करना चाहता हूँ, लेकिन मेरे पास सर्कमस्टांसेस नहीं है, मेरे माँ बाप मेरी हेल्प नहीं करते हैं, आ, मुझे वो पैसे नहीं देते हैं, नहीं तो मैं ये कर लूँगा। क्यों? क्योंकि वो सीधा ही ऊपर वाले लेवल पे चलना चाहते हैं। उन्हें ये नहीं पता है कि अगर वो नीचे से स्टार्ट करेंगे तभी वो जो नींव है वो मजबूत होगी। अगर नींव ही मजबूत नहीं होगी तो आप ऊपर जितना मर्जी माले बना लें वो ब्रेक हो जाएंगे। इसलिए अगर आप चाहते हैं अपनी लाइफ में कुछ करना तो आपको अपने ऊपर ध्यान देना होगा। सबसे बड़े दुश्मन आप ही हैं अपने, अगर आप अपने आप पे काम नहीं करते हैं। एक एग्जाम्पल देते हूं, अगर मैं आपको छियासी हजार चार सौ रुपये दे दूं, पैसे दे दूं, तो आप उनका क्या करोगे? आप हमेशा सोचोगे कि हाँ मैं ये कर लूंगा, मैं वो कर लूंगा, मैं अपनी लाइफ में मेरे पास छियासी हज़ार रुपये आएंगे तो मैं अपने लिए जो मेरा ड्रीम है उसको पूरा करूंगा, या मैं ये कर लूंगा। कोई सोचेगा मैं कार खरीद लूंगा, कोई सोचेगा मैं ये खरीद लूंगा, मैं वो खरीद लूंगा। सबके माइंड में कुछ ना कुछ आएगा। लेकिन क्या आपको पता है कि आपको खुदा रोज छियासी हजार चार सौ सेकंड देता है? क्या वो छियासी हजार चार सौ सेकंड को आप सही काम के लिए यूटिलाइज करते हैं? क्या आपने सोचा कि उस छियासी हजार चार सौ सेकंड्स को मैं कितना वेस्ट कर रहा हूं? आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं लॉकडाउन के बाद जिनके पास काम नहीं है, वो दिन भर यही सोचते रहते हैं कि मैं क्या करूं, आ, या फिर वो छोटा काम करना नहीं चाहते। क्यों? क्योंकि उनकी ईगो हर्ट होती है। वो सोचते हैं कि मैंने अगर आप, मैंने बहुत सारे ऐसे लोगों को देखा है जो जिन्होंने प्लस टू ही की हुई है, दसवीं पास हैं, प्लस टू पास हैं, लेकिन वो छोटा काम करना नहीं चाहते। उन्हें लगता है कि मैंने तो, मैं तो पढ़ा लिखा हूं तो मैं ये काम कर नहीं सकता। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, आपको अपनी ईगो को अलग रखना होगा, तभी आप अपनी लाइफ में कुछ कर सकते हैं। अगर हम छोटी सी एक, मैंने यूट्यूब पे कहीं पढ़ा था, आ, करोड़पति चाय वाला कि लखपति चाय वाला ऐसे करके, तो उसने भी अपने छोटे से बिजनेस से ही शुरू किया, आज वो करोड़पति बना है। अगर आप भी अपनी लाइफ में कुछ करना चाहते हैं तो ये छियासी हजार चार सौ सेकेंड को यूज करना शुरू कर दीजिए। आप देखेंगे कि आप अगर अपने ऊपर काम करना शुरू करेंगे, आप जो है बैठकर, आपने देखा होगा आजकल क्या है, फ़ोन को अगर कोई ओपन करता है तो उसमें छोटे-छोटे शॉर्ट्स आते हैं, उसको देखते देखते ही दो-दो घंटे बिता देते हैं। लेकिन जब वो टाइम की तरफ देखते हैं कि तो देखते हैं कि हाँ कि इतना टाइम हो गया लेकिन अभी तक कुछ नहीं किया। तो आपको सिर्फ मैं एक एडवाइस देती हूँ कि अगर आप अपनी लाइफ में कुछ करना चाहते हैं तो आप टाइम को पहचान ले। अगर आप टाइम की वैल्यू करेंगे तो तभी टाइम आपकी वैल्यू करेगा। इससे पहले कि टाइम आपकी को थपेड़े मारे तो आप ही टाइम की कद्र करना शुरू कर दीजिए। अगर आप समय की कद्र करेंगे, जैसे कि मैंने एग्जाम्पल दिया कि आपको इतने पैसे मिल जाएं तो आप उनको यूज़ करने के बारे में या उनको कहीं अ, पर लगाने के बारे में सोचेंगे, लेकिन खुदा आपको रोज इतना टाइम दे रहा है, उस टाइम को आप कहाँ कंज्यूम करते हैं कभी सोच के देखिए। अगर आप एक दिन सोचेंगे कि आज मैंने इतना टाइम बर्बाद कर दिया, फिर नेक्स्ट डे फिर सोचेंगे कि आज आपने इतना टाइम बर्बाद किया, अगर आपने कुछ अच्छे के लिए, और आज के दिन जो छियासी हज़ार चार सौ सेकंड मिले हैं, उन छियासी हज़ार चार सौ सेकंड में आपने आज क्या सीखा। मैं कोशिश करती हूँ कि मैं डेली कुछ ना कुछ सीखूं और अपने आप में अपने आप को निखारने की कोशिश करती हूँ। तभी आज शायद मैं यहाँ पर बैठ के आपको ये सब बातें कहने वाले हो रहे हूँ। और दूसरी बात ये, फर्स्ट ये कि अपने टाइम की कद्र करो। दूसरी बात ये, अगर आपने अपनी लाइफ में सक्सेसफुल होना है तो भगवान को, खुदा को अपना पार्टनर बना लो। क्योंकि हमेशा क्या है, हम लोगों के ऊपर भरोसा करते हैं। क्या करते हैं कि हाँ हमारा जो ये फ्रेंड है वो हमारा साथ देगा, ये हमारा भाई बहन है वो साथ देगा, लेकिन जब आपको ज़रूरत होती है तो वो भाई बहन या वो फ्रेंड साथ नहीं देता, तो आप उसको गालियां निकालते हैं। तो बेटर है कि आप जो है अपना फ्रेंड जो है वो खुदा को बना लो। मैंने जब से अपनी लाइफ में अपना जो है फ्रेंड, अपना मित्र जो है वो मैंने खुदा को बनाया है, तब से पार्टनर जो है वो खुदा को बनाया है, तब से मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं हुई है। आपने देखा होगा कि सिखिज्म में टाइथ के बारे में बहुत बोला जाता है कि अपना दशवंत देना चाहिए। ऐसे ही बाइबल में भी लिखा हुआ है कि आपको मतलब अपनी टाइथ देनी चाहिए। अगर आप वो टाइथ देते हैं तो आप जो है मलाकी में लिखा हुआ है तीन दस में कि अगर आप वो टाइथ जो है वो देना शुरू करते हैं तो आप देखेंगे कि आपको किसी चीज़ की कमी नहीं है। आप एक चीज़ का ध्यान दीजिए कि खुदा कभी नहीं चाहता कि आपके पास नहीं है तो आप उसमें से दो। खुदा पहले आपको देता है, फिर वो कहता है कि उसमें से दो, क्योंकि उसी ने दिया है। तो इसलिए आपको ये दो नियम अपनाने होंगे। अगर आप एक रुपया भी अर्न करते हैं तो उसमें से दस पैसे जो हैं वो देना शुरू कीजिए। अगर आप एक आज्ञाकारी की तरह ये काम करना शुरू कर देंगे, अपने टाइम का सही उपयोग और दूसरा काम की परमेश्वर को अपना पार्टनर बना लेंगे, तो आप देखेंगे कि आप अपनी लाइफ में कभी फेलियर नहीं हो सकते। हमेशा आप अपनी लाइफ में सक्सेस हासिल करेंगे। इसलिए आज से ही इन दो नियमों पे काम करना शुरू कर दीजिए, तो आप एक महीने बाद देखेंगे कि आपकी लाइफ में बहुत सारे चेंजेस हुए हैं और आप जो हैं सक्सेस हासिल कर रहे हैं। अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care and stay blessed.